नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम इस वीडियो में पार्ट 18 इमरजेंसी प्रोविजन ARTICLE-356 पढ़ेंगे, जिसको हम प्रेसिडेंट रूल बोलते हैं। तो इस आर्टिकल में जो भी थ्योरी है उसको हम पढ़ेंगे और उसका जो मतलब है वो समझने की कोशिश करेंगे। तो क्या है ARTICLE-356? Provisions in case of failure of constitutional machinery in state. State के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं हो तो वही है कॉन्स्टिट्यूशनल फेलियर। अरे यार, कॉन्स्टिट्यूशन फेलियर मशीनरी, ये जो फेलियर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी, यही होता क्या है? यही तो होता है ना कि स्टेट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं हो रहा है, जो राइट्स हैं, जो ड्यूटी है, उनके हिसाब से जो, अ, काम होना चाहिए स्टेट के अंदर वो नहीं हो रहा है। जो पावर दी गई है भाई, इस पावर, इन पावर के लिमिट में रह के काम करना है, लेकिन स्टेट उनसे ऊपर जाके काम कर रहा है, या फिर जो ड्यूटीज़ हैं उनसे नीचे काम कर रहा है, ठीक से काम नहीं कर रहा है वो ड्यूटीज़ का, तो वही है कॉन्स्टिट्यूशनल फेलियर। इस तरह का ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल फेलियर को लेके इस तरह का कुछ होता है, काम अच्छे से नहीं होता है, तब क्या होगा उसके बारे में इसमें बताया गया है। तो देखो फर्स्ट क्लोज में, if the president on receipt of a report from governor, governor से रिपोर्ट मिले ऑफ स्टेट, स्टेट की, और otherwise is satisfied that a situation has arisen in which the government of the state cannot be carried on in accordance with the provisions of this constitution, the president may by proclamation. देखो भाई, इसमें यही है कि प्रेसिडेंट को अगर गवर्नर एक रिपोर्ट भेजेंगे, यहाँ पे जो बात बोल रहे हैं, गवर्नर को, अ, गवर्नर साहब प्रेसिडेंट साहब को एक रिपोर्ट भेजेंगे कि इस तरह का कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर हो गया स्टेट के अंदर, तब वो रिपोर्ट जाएगी, जब प्रेसिडेंट साहब उसकी, उस रिपोर्ट को पढ़ के उसके ऊपर भाई सारी वार्तालाप करके वो आगे एक्शन है, वो आगे इसमें बताया गया आर्टिकल में, वो क्या करेंगे। यहाँ पे अदरवाइज का मतलब क्या है कि अदरवाइज मीन्स गवर्नर का रिपोर्ट जाना प्रेसिडेंट के पास बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि वो भेजेंगे तो ही एक्शन होगा, नहीं। इवन अदरवाइज प्रेसिडेंट को खुद ही पता चलता है कि सो एंड सो स्टेट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर हो गया है, कि अपने ड्यूटी को वो ठीक से नहीं कर रहे हैं स्टेट में, या जो पावर दी गई है उनका मिसयूज कर रहे हैं, तो इस तरह का कुछ पता चलता है, तो वहाँ पे प्रोक्लेमेशन मतलब प्रेसिडेंट रूल आ जाएगा, प्रेसिडेंट साहब अपना प्रेसिडेंट रूल लगा सकते हैं, डिक्लेयर कर सकते हैं, ये बात बोल रहा है फर्स्ट। उसके बाद देखो ए में क्या है, assume to himself all और any of the functions of the government of the state and all and all or any of the powers vested in or exercisable by the governor or any body or authority in the state other than the legislature of the states. भाई हमने ऊपर पढ़ लिया ना कि इस तरह का कॉन्स्टिट्यूशनल फेलियर होता है तो प्रेसिडेंट साहब डिक्लेयर कर सकते हैं इमरजेंसी। भाई इसमें ये बोल रहा है कि आगे से इस स्टेट का जो भी फंक्शन है, भाई डिक्लेयर करने के बाद की बात कर रहा है, आगे से जो भी स्टेट के फंक्शन है वो खुद करेगा प्रेसिडेंट साहब, खुद देखेंगे, ठीक है। जो गवर्नर की पावर है वो भी उनके पास आ जाएंगे, जो पावर ड्यूटी है स्टेट की वो भी उनके पास आ जाएंगे, जो भी लॉ बनाने की पावर है वो भी हमने वैसे पहले पढ़ ली थी आर्टिकल्स में, वो भी उनके पास आ जाएंगे। तो ये बात होगी प्रेसिडेंट रूल वाली। जब प्रेसिडेंट रूल होता है तो स्टेट लेजिस्लेचर काम नहीं करता है, स्टेट लेजिस्लेचर बिल्कुल सस्पेंड हो जाती है, ये बात बोल रहा है इसमें एक क्लोज में। और स्टेट लेजिस्लेचर जब तक सस्पेंड रहेगा, ठीक है, तब तक प्रेसिडेंट रूल है। उसके बाद क्या है, जब तक प्रेसिडेंट रूल रिवोक ना हो, भाई प्रेसिडेंट रूल ख़त्म ना हो, और नया इलेक्शन कंडक्ट और नया इलेक्शन कंडक्ट होके नया गवर्नमेंट ना आ जाए, न्यू स्टेट लेजिस्लेचर ना आ जाए, तब तक प्रेसिडेंट सब अपने अंडर में ले लेंगे, लेकिन स्टेट लेजिस्लेचर नहीं चलेगा। उस बीच में स्टेट लेजिस्लेचर चलने का काम प्रेसिडेंट नहीं लेते हैं। मैंने आपको ऊपर बात बोली वही चीज़ है कि स्टेट लेजिस्लेचर का काम स्टेट लेजिस्लेचर से नहीं करवाते हैं प्रेसिडेंट साहब, कि प्रेसिडेंट रूल लगने के बाद भी प्रेसिडेंट स्टेट लेजिस्लेचर से काम करवा रहे हैं, ऐसा नहीं होता है, वो सस्पेंड हो जाती है और जो भी सारा काम होता है, कोई लॉ बनाने का काम है, वो सारा काम पार्लियामेंट से करवाते हैं। कौन? प्रेसिडेंट साहब। के बाद है C, make such incidental and consequential provision as appear to the president to be necessary or desirable for giving effect to the objects of the proclamation, including provisions for suspending in whole or in part of the part the operation of any provisions of this constitution relating to any body or authority in the state. इसमें ये है कि प्रेसिडेंट रूल लागू करने के मामले में जो प्रेसिडेंट साहब ठीक समझते हैं उस तरह के प्रोविज़न ऐड करेंगे, या पुराने जो प्रोविज़न है स्टेट गवर्नमेंट के पास है स्टेट लिस्ट के मैटर पे, उन पे लॉ बनवा सकते हैं प्रेसिडेंट साहब पार्लियामेंट से, ठीक है। पहले क्या था, स्टेट गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट कर सकती थी, वो सारे प्रोविज़न क्या है CONSTITUTION में जो लिखे हैं स्टेट के लिए, वो उस टाइम पे क्या है टेम्परेरी सस्पेंड कर सकते हैं प्रेसिडेंट साहब, और वो कर ही देते हैं। यहाँ पे बोला है ना provisions for suspending in whole और in the part of operation, भाई जिस पार्ट में स्टेट किया तो किसी पार्ट में कोई ऑपरेशन कर रहा है भाई, जो प्रेसिडेंट रूल है मतलब इमरजेंसी घोषित कर रखी है उस पार्ट में या पूरे स्टेट में, वो जो रूल्स हैं जो स्टेट लिस्ट के मैटर में जो रूल्स चालू चल रहे थे, जो स्टेट लिस्ट के मैटर पे लॉ बने हुए थे, जो प्रोविजन बने हुए हैं वो चल रहे थे, उनको टेम्परेरी सस्पेंड कर सकते हैं प्रेसिडेंट साहब, ये बात बोल रहा है इसमें। उसके बाद condition providing that nothing in this in this clause shall authorise the president to assume the to assume to himself any of the power vested in or exercisable by a high court or to suspend in whole or in part the operation of any provision of, of this constitution relating of high courts. इसमें ये है कि प्रेसिडेंट रूल लगने के बाद स्टेट गवर्नमेंट के जो लेजिस्लेटिव पावर्स, लॉ बनाने के पावर्स हैं, एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं, ठीक है, लॉ बनाने का जो पावर, इंप्लीमेंट करने का जो पावर है, ये दोनों पावर ले लिया प्रेसिडेंट साहब ने, लेकिन जो जुडिशियल पावर है वो वो नहीं ले सकते हैं, ठीक है, अपने पास प्रेसिडेंट साहब। सिंपल सी बात ये है, जो भी भाई लॉ बनाने की इमरजेंसी लग गई है, प्रेसिडेंट रूल लग गया है, लेकिन क्या है जो लॉ बनाने की पावर है वो ठीक है, वो प्रेसिडेंट साहब ने अपने पास खींच ली, और कोई जो पावर है जो सारी वो प्रेसिडेंट साहब ने खींच ली, लेकिन प्रेसिडेंट रूल का मतलब ये नहीं कि स्टेट गवर्नमेंट का जो हाई कोर्ट है उसको भी खत्म हो कर देंगे, उसकी भी पावर ले लेंगे, ऐसा नहीं है। हाई कोर्ट के पावर को टच नहीं करेंगे प्रेसिडेंट साहब। और ऐसा भी नहीं है कि हाई कोर्ट की पावर खत्म करके सुप्रीम कोर्ट देखेगी, ऐसा बोल के कुछ नहीं, ये भी नहीं हो सकता। उस टाइम पे ये चीज़ भी नहीं होगी ये बात बोल रहा है हमारा इस कंडीशन में कि भैया सिंपल सी बात ये हाई कोर्ट हाई कोर्ट की जो पावर है वो प्रेसिडेंट साहब नहीं ले सकते इमरजेंसी के टाइम पे। तो सिंपल सी बात ये है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट रूल हो चाहे प्रेसिडेंट साहब का रूल हो, इमरजेंसी घोषित हो गई है तो उस टाइम पे हाई कोर्ट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा और जो अदर कोर्ट है उनको भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा इमरजेंसी के टाइम पे। ये बात बोल रही है इस कंडीशन में। उसके बाद है second, any such proclamation may be revoked or varied by a subsequent proclamation. President rule वाला जो ये डिक्लेरेशन है उसको इमीडिएटली वापस भी ले सकते हैं प्रेसिडेंट साहब, या सब सिचुएशन ठीक हो गया या कुछ चेंज भी कर सकते हैं जैसे प्रेसिडेंट साहब ठीक समझे, और वो सब कैसे करेंगे नेक्स्ट जो दूसरा डिक्लेरेशन है वो देखे। ये बात बोल रहा है इसमें, any such proclamation may be revoked or varied by subsequent proclamation, दूसरा जो डिक्लेरेशन है उसको देखे। उसके बाद third, every proclamation under this article shall be laid before each house of parliament and shall, वही पार्लियामेंट में दोनों हाउस में ले करना, देखो आगे क्या है, except where it is a proclamation cease to operate at the expiration of 2 month unless before the expiration of that period it has been approved by resolution of both houses of parliament. ये वाली बात हमने पहले वाले आर्टिकल्स में पढ़ ली है कि प्रेसिडेंट रूल, अ, जब लगता है तो प्रेसिडेंट साहब ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपने से ही कर देते हैं, नहीं नहीं, वो यूनियन जो यूनियन कैबिनेट है, यूनियन कैबिनेट में कौन होता है, प्राइम मिनिस्टर और जो उनके मिनिस्टर्स होते हैं वो, वो फॉरवर्ड करते हैं, वो उनका जो अपना इंटेंट होता है, अपनी जो राय होती है उसको प्रेसिडेंट साहब को देते हैं कि आपने ऐसे ऐसे करके इमरजेंसी इंपोज करनी है, ठीक है। तब प्रेसिडेंट साहब क्या करते हैं, इमरजेंसी इंपोज करते हैं, प्रेसिडेंट रूल लगाते हैं। ये सिंपल सी बात है। ऐसा है कि प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर ने राय, राय दिया, प्रेसिडेंट साहब को बोल दिया कि भाई आप प्रेसिडेंट रूल लगा दो, ये सही नहीं है। उसके बाद ठीक है उन्होंने अपना दे दिया, लेकिन उसके बाद क्या है, पूरे पार्लियामेंट से भी अप्रूवल लेना होता है। तो जैसे प्रोक्लेमेशन हो गया, भैया डिक्लेयर कर दिया है, तो उसके 2 मंथ के अंदर अंदर राज्यसभा और लोकसभा से उसको, उस प्रोक्लेमेशन को ओके करवाना होता है। ये बात बोल रहा है हमारा ये थर्ड क्लोज। सिंपल सी बात है, it has been approved by resolution of both house of parliament. ऐसा नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर ने और उनके जो मिनिस्टर हैं उन्होंने यूनियन कैबिनेट ने क्या किया कि भाई प्रेसिडेंट साहब को राय दी कि भाई आप इस स्टेट में जो प्रेसिडेंट रूल है वो लगा दो, उन्होंने डिक्लेयर तो कर दिया, लेकिन जो रेजोल्यूशन जो प्रोक्लेमेशन वो लेके आया ना, उन्होंने इम्पोज किया, उसको 2 महीने के अंदर अंदर दोनों हाउस से उसको पास करवाना होता है, तब जाके वो ओके होता है। और अगर ये 2 महीने के अंदर ओके नहीं करवाया तब क्या, तो भैया ये एक्सपायर हो जाएगा। सिंपल सी बात है, 2 महीने के अंदर इसको अप्रूव नहीं कराया दोनों हाउस से तो ये 2 महीने के बाद क्या हो जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा। और प्रेसिडेंट रूल वाली बात में हमने देखा कि भाई 2 मन-, महीने के अंदर, और जो इमरजेंसी होती है उसके 1 महीने के अंदर अंदर इसको पास करवाना होता है, अप्रूव करवाना होता है दोनों हाउसेस। अब एक्सपायर हो जाएगा तब क्या, एक्सपायर हो जाएगा तो मतलब क्या है, इमरजेंसी को हटाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है प्रेसिडेंट साहब को। उसके बाद है condition, provided that if any such proclamation not being a proclamation revoking a previous proclamation is issued at the time when the House of the People is dissolved or the dissolution of House of the People of 2 months referred to in This clause and if a resolution approving the proclamation has been passed by the Council of State Rajya Sabha but no resolution with respect to such proclamation has been passed by the House of the People Lok Sabha हो गई है वो Rajya Sabha before the expiration of that period the proclamation shall cease to operate at the expiration of 30 days from the date on which the House of the People first sit after its reconstitution unless before the expiration of the said period of 30 days a resolution approving the proclamation has been also passed by the House of the people. हमने पीछे वाले क्लोज में पढ़ा कि भाई दोनों हाउसेस से पास करवाना होता है। यहाँ पे इसमें कंडीशन में क्या बोल रहा है, ऐसा होता है कि लोकसभा डिजोल्व हो जाती है। डिजोल्व कैसे हो जाती है, मान लो तीन सिचुएशन में ऐसा होता है कि भाई एक तो जब प्रोक्लेमेशन डिक्लेयर हो गया, जो प्रेसिडेंट रूल है वो डिक्लेयर हो गया है, तब लोकसभा डिजोल्व है, तब क्या होता है, या दो महीने का जो टाइम मिला है उसमें लोकसभा डिजोल्व हो गया, या दो महीने के अंदर ही राज्यसभा से तो अप्रूव हो गया लेकिन लोकसभा से अप्रूव करने के टाइम पे क्या है, लोकसभा डिजोल्व हो गया। तो, तो इन तीनों सिचुएशन में क्या होता है, न्यू लो, जो न्यू लोकसभा है, नई जो लोकसभा होगी, इसका बनने का थर्टी डे का टाइम मिलता है। इसमें प्रेसिडेंट रूल को ओके करवाने के लिए न्यू टीम से अगर नहीं करवाया तो थर्टी डे में वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी राज्यसभा ने ओके कर लिया है। और जो न्यू लोकसभा है उसको थर्टी डे के अंदर इसको या तो इधर करना ओके करना है या फिर नोट ओके करना है, और कुछ भी नहीं किया तो वो थर्टी डे के नेक्स्ट डे ही वो ख़त्म हो जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा। ये बात बोल रही है इस कंडीशन में। सिंपल सी बात आपको समझ में आई होगी। तीन कंडीशन थी, तीन सिचुएशन में भाई, जो इमरजेंसी वो डिक्लेयर होगी उस टाइम पे लोकसभा डिजोल्व पास नहीं करवा पाए। दूसरा फिर दो महीने का जो टाइम मिला उसमें क्या है, राज्यसभा ने तो ओके कर दिया, लोकसभा फिर डिजोल्व हो गया। और तीसरी क्या थी भाई, लोकसभा दो महीने में डिजोल्व है, मतलब लोकसभा डिजोल्व है, राज्यसभा से उस टाइम पे भी पास नहीं हुआ, ओके नहीं हुआ। और दो महीने के अंदर जब वो ओके हुआ राज्यसभा से, उस टाइम पे फिर लोकसभा डिजोल्व हो गया। तो इन तीनों सिचुएशन में ऐसा है कि जब नई लोकसभा बनने का थर्टी डे का टाइम होता है और थर्टी डे के अंदर या तो उसको ओके करवाना होता है या उसको भाई नॉट ओके करवाना होता है। अगर कुछ भी नहीं कराया तो वो खत्म हो जाता है, एक्सपायर हो जाता है। और जब अगर दोनों हाउस से उस इमरजेंसी जो प्रोक्लेमेशन उसको पास नहीं करवाया तो मतलब क्या है, प्रेसिडेंट साहब को इमरजेंसी को वापस लेना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। उसके बाद है जी fourth, a proclamation so approved shall unless revoked cease to operate on the expiration of a period of six month from the date of issue of the proclamation. तो ये जो सारा ऊपर हमने प्रोसीजर कंप्लीट करके जो हमने अभी तक पढ़ा है, प्रेसिडेंट रूल डिक्लेयर हो गया, डिक्लेयर के बाद दो महीने के अंदर उसको रेक्टिफाई भी करवाया, तब हर एक प्रेसिडेंट रूल जो भी लगेगा उसका टाइम पीरियड कितना होगा। मान लो अभी, अ, प्रेसिडेंट रूल लग गया तो उसका टाइम पीरियड कितना है, वो सारा प्रोसीजर कंप्लीट करने के बाद भी क्या है कि प्रेसिडेंट रूल का जो टाइम है वो कितना होगा, वो होगा सिक्स मंथ। यहाँ पे बोल रहा है ना six month from the date of issue of proclamation, जिस डेट से उस प्रेसिडेंट ऑर्डर का, अ, वैलिडिटी कब से शुरू होगा, उस डेट से जब वो प्रोक्लेमेशन इशू हुआ है, ठीक है, ये बात बोल रहा है इसमें। इसको कंटिन्यू करना है, इसी, अ, जो प्रेसिडेंट रूल लगा है इसको अगर कंटिन्यू करना है तो फिर से उसको सेकंड टर्म के लिए अप्रूव करवाना होता है राज्यसभा और लोकसभा से। उसके बाद कंडीशन एक और, provided that if and so often as the resolution approving the continuance in force of such a proclamation is passed by both house of parliament, the proclamation shall, वो जो मैंने आपको पीछे बात बताई, अगर उसको कंटिन्यू करना है तो दोनों हाउस से उसको पास करवाना पड़ता है फिर से, unless revoked continue in force for a further period of 6 month के लिए from the date on which order this clause it would otherwise have ceased to operate, but no such proclamation shall in any cease shall in any case remain in force for more than 3 years. इस कंडीशन में यही बताया गया है कि जो आप ये कंटिन्यू कर रहे हो इमरजेंसी को 6 महीने के बाद फिर से उसको दोनों हाउस से पास करवाने के बाद फिर से 6 महीने करवा रहे हो, तो इसको आप कब तक कर सकते हो? तो इसको सिर्फ 3 साल तक कर सकते हो, लिमिट दी गई हुई है ये यहाँ पे जो बोल रही है more than 3 year, remain in force more than 3 year. तो यहाँ पे ये है कि 3 साल तक आप ऐसे कर सकते हो, उसके बाद नहीं कर सकते। आपको फिर से मतलब वही है, अ, सिचुएशन देख के आपको भाई सिचुएशन 3 साल में तो नॉर्मल हो ही जाती है, कोई भी चीज़ हो यार। और उसमें ये है कि 3 साल के बाद वहां पे इलेक्शन करवा के स्टेट गवर्नमेंट को पावर देना हो, ये बात बोली गई है इस कंडीशन में। सिंपल सी बात है, कुछ ज्यादा नहीं है। उसके बाद एक और condition, provided further that if the dissolution of the house of the people takes place during any such period of 6 months and a dissolution approving the continuance in force of such proclamation has been passed by the House of the People during the said period, the proclamation shall cease to operate at the expiration of 30 days from the date on which the House of People first sits after the reconstitution, unless before the expiration of the said period of 30 days a resolution approving the continuance in force of the proclamation has been also passed by the House of the People. इसमें भी वही लोकसभा के डिसोल्यूशन को लेके बात बोली गई है कि 6 मंथ के आगे नेक्स्ट उसको कंटिन्यूस करवाने के लिए, ठीक है भाई, रेजोल्यूशन पास करवाना, दोनों हाउस से पास करवाना, उसको राज्यसभा ने कर दिया, लोकसभा उस टाइम पे डिसोल्व हो गई, ठीक है, तब क्या करना है। तो वो जो 3 कंडीशन मैंने आपको पहले बताई थी क्लोज में, वही चीज़ें हैं कि भी लोकसभा डिसोल्व हो जाती है तो उसके बाद क्या करना है। तो जब न्यू टीम आने के बाद 30 डे के अंदर जब नई लोकसभा आएगी तो उसमें क्या है, 30 दिन के अंदर टाइम होता है ओके कराने के या उसको रिजेक्ट करने के, या कुछ भी नहीं किया तो वो एक्सपायर हो जाता है, यही बात बोली गई, इसमें और कुछ नहीं है। इसके बाद एक और condition, provided also that in the case of proclamation issue under clause 1, जो क्लोज 1 में बात बोली गई है, on the 11th day of May eighteen 1987, जहां पंजाब में ये जो अठ-, 1987 में हुआ था, विद रिस्पेक्ट टू इमरजेंसी लगी रही, with respect to the state of Punjab the reference in first proviso to this clause to 3 year shall be construed as a reference to 5 year. देखो हमने पीछे पढ़ा ना कि 3 साल तक भाई वो कंटिन्यू करने का जो वो है वो 3 साल तक रहेगा, उसके बाद इलेक्शन करवा के और भाई स्टेट को पावर देना होता है। लेकिन पंजाब के केस में क्या है, 5 साल रह चुका है पंजाब के केस में, क्योंकि पहले रह चुका है तो वो स्पेशल केस हो गया पंजाब का। वहां पे कब से 1987 से लेके 1992 तक यहाँ पे इमरजेंसी इंपोज रही, तो उस केस में पंजाब का यहाँ पे बोला गया पंजाब को 5 साल है और बाकी के लिए तीन साल। अब ये कि यहाँ पे स्पेशल सिचुएशन बताई गई है पंजाब को लेके, उसमें पाँच साल और, और बाकियों में तीन साल। उसके बाद है fifth clause, notwithstanding anything contained in clause 4 a resolution with respect to the continuance in force of a proclamation approved under clause 3 for any period beyond the expiration of 1 year from the date of issue of such proclamation shall not be passed by either house of parliament unless। इसमें ये चेक और बैलेंस वाली बात है कि सेंट्रल गवर्नमेंट तीन साल तक तो जो टाइम है मैक्सिमम पीरियड है, ठीक है, सिक्स सिक्स मंथ के लिए जो एक्सटेंड करते नहीं जा सकती, भी छः महीने एक्सटेंड किया फिर छः महीने एक्सटेंड कर लिया, ऐसा करते हुए थोड़ी नहीं जाएगी। एक प्रेसिडेंट रूल लग गया, ठीक है, उसको एक्सटेंड भी हो गया, एक साल हो गया कंप्लीट, भाई छः महीने के लिए प्रेसिडेंट रूल लगा, उसके बाद उसको एक्सटेंड करवा लिया छः महीने और के लिए, तो एक साल कंप्लीट हो गया। उसके बाद कुछ कंडीशन फुलफिल होने के बाद ही पार्लियामेंट रेटिफाई करेगी। वो कंडीशन क्या है उसके बारे में हमें बताया गया है, ठीक है भाई, जो कंडीशन है वो फुलफिल होने के बाद ही क्या करेगी पार्लियामेंट, रेटिफाई करेगी। और वो कंडीशन बताई गई, पहली क्या है, proclamation of emergency is in operation in the whole of India और as the case may be in the whole or any part of the state at the time of passing of such resolution and। इसमें यह है कि भी पर्टिकुलर स्टेट में प्रेसिडेंट रूल एक ईयर ऊपर करना है भाई, एक एक वन ईयर से ऊपर सिक्स मंथ के लिए करना है, तो उस एरिया में इमरजेंसी पहले से ही लगा होना चाहिए। भाई उस एरिया में इमरजेंसी पहले से ही लगा होना चाहिए अगर प्रेसिडेंट रूल एक साल से ऊपर फिर नेक्स्ट सिक्स मंथ के लिए करना है तो, ठीक है। और प्रेसिडेंट ये तो ये जो प्रेसिडेंट रूल है वहाँ इमरजेंसी पहले से ही लगी होनी चाहिए, और प्रेसिडेंशियल तो वहाँ इमरजेंसी पहले से ही लगी होनी चाहिए, तभी प्रेसिडेंट रूल को एक्सटेंड कर सकते हैं। ये कंडीशन बता दी यहाँ पे, भाई पहले इमरजेंसी वहाँ पे लगी होनी चाहिए, उसके बाद आप जो प्रेसिडेंट रूल है उसको एक्सटेंड कर सकते हो छः महीने के लिए, ठीक है, एक साल के बाद। उसके बाद है बी, यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हुआ होगा ना कि प्रेसिडेंट रूल पहले स्टार्टिंग में ही प्रेसिडेंट रूल लग गया, ठीक है, एक साल हो गया, तो वो तो ठीक है, उसको कंटिन्यू कर सकते हैं तीन साल के लिए। लेकिन प्रेसिडेंट रूल की कंडीशन भी ये है कि कहीं पे जो इमरजेंसी लगी हुई है, प्रेसिडेंट रूल और इमरजेंसी दोनों अलग अलग भी हैं, एक नेशनल इमरजेंसी एक STATE EMERGENCY है, ठीक है, वो अलग अलग है। मैंने आपको बताया आर्टिकल में, ये आर्टिकल हम 356 कर रहे हैं, और ARTICLE-352 में क्या है, 360 में क्या है, वो आपको भी पता चल जाएगा। ये प्रेसिडेंशियल रूल है, उसमें इमरजेंसी नेशनल इमरजेंसी थी। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इमरजेंसी एक साल तक होनी चाहिए, उसके बाद वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल एक्सटेंड कर सकते हैं। ये कंडीशन यहाँ पे एक बता दी। दूसरा क्या है बी में, the election commission certify that the continuance in force of the proclamation approved under clause 3 during the period specify in such resolution is necessary on account of difficulty in holding general election to the legislative assembly of the state concerned. यहाँ पे इलेक्शन कमीशन का रोल आ गया है। भाई इलेक्शन कमीशन के द्वारा एक सर्टिफिकेट, अ, मिलना जरूरी है कि उस स्टेट में हम ये ये प्रॉब्लम की वजह से इलेक्शन जनरल इलेक्शन कंडक्ट नहीं कर सकते, तो वहाँ इमरजेंसी होना चाहिए। उस केस में भाई उसको एक्सटेंड किया जाता है, वन ईयर के आगे जो प्रेसिडेंट रूल है, अ, उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। मैक्सिमम तीन साल है, लेकिन एक साल के बाद इस तरह की जो कंडीशन है उनको भी होल्ड करना चाहिए। ये बात बोली जा रही है इन दोनों, अ, क्लोज में, ए और बी में। The condition provided that nothing in this clause shall apply to the proclamation issue under clause 1 on the 11th day of May 1987 with respect of the state of Punjab. यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये जो बातें हमने ऊपर सारी पढ़ी ना, ये स्टेट पंजाब के ऊपर लागू नहीं है, क्योंकि वहाँ कुछ और ही सिचुएशन था उस टाइम पे, और ही कंडीशन था, ठीक है, ये बात बोली जा रही है। तो इस आर्टिकल के ऊपर मैं एक और वीडियो लेके आऊँगा, थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ेंगे इसको, तो अभी नहीं, आगे फिर पढ़ेंगे जब एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो गाइज सब्सक्राइब करना।